Hello and welcome you all to my YouTube channel. Channel को Subscribe करें और Subscribe बटन के सामने जो बेल आइकन है उसको प्रेस करें ताकि आप कोई भी अपडेट्स ना मिस करें। आज के इस वीडियो में हम डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर का एक essay The Essence of Democracy पर कुछ multiple choice questions देखेंगे। आधुनिक भारत के निर्माण में जिन महापुरुषों का योगदान रहा है उनमें से सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण योगदान अगर किसका रहा है तो वो है डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर को संविधान का निर्माता, संविधान का जनक ऐसा भी कहा जाता है। 1947 में जब भारत आजाद हुआ तो उसके बाद हमने हमारा संविधान बनाया और संविधान बनाने के लिए जो ड्राफ्टिंग कमेटी एस्टेब्लिश की गई थी उनके चेयरमैन डॉक्टर अंबेडकर थे। तो 26 जनवरी 1950 से 26 जनवरी 1950 से हमारा संविधान इंप्लीमेंट हुआ, संविधान लागू हुआ। उससे पहले 26 नवंबर 1949 को जब संविधान बनकर तैयार था तो संविधान कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी कि घटना समिति के सामने रखा, उस पर चर्चा हुई, बहस हुई, कई लोगों ने संविधान को सराहा, बहुत अच्छा बताया, लेकिन कई लोगों ने उसमें कुछ खामियां बताई। और उसके बाद डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने एक भाषण किया जो कि 26 नवंबर 1949 को हुआ था और उसी भाषण का जो अंश है वो इस एसे में हमें देखने को मिलेगा। तो इस एसे का जो टाइटल है The Essence of Democracy, essence यानी कि सार, मूल तत्व, सारांश, डेमोक्रेसी यानी कि लोकशाही। तो लोकशाही का सार, मूल तत्व, सारांश क्या है, ये डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने उनके भाषण में बताया था कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने, घटना समिति के सामने। इसमें वो बहुत सारी बातें कहते हैं जैसे कि डेमोक्रेसी सक्सेसफुली रन होने के लिए क्या-क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। वो बहुत पीछे जाते हैं इतिहास में और कैसे बहुत बार भारत ने उसका स्वातंत्र्य यानी कि इंडिपेंडेंस खोया था, जो फॉरेन इन्वेडर्स थे उनसे भारत हारा था, तो उसकी वजह क्या थी और वर्तमान में और आने वाले भविष्य में अगर हमें हमारा संविधान बचाए रखना है तो हमें क्या करना चाहिए, इसके बारे में डॉक्टर अंबेडकर बहुत ही मौलिक विचार कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के सामने रखते हैं। उनकी कही गई बातें, बहुत सी उनकी कही गई बातें आज भी वैसे के वैसे लागू होती है, आज भी वैसे के वैसे रिलेवेंट है। जैसे कि एक बार वो कहते हैं भक्ति इन पॉलिटिक्स और हीरो वर्शिप इन पॉलिटिक्स, तो वो बात आज भी वैसे की वैसे लागू होती है। तो चलिए multiple choice questions के माध्यम से इस एसे को समझने की कोशिश करते हैं।
The first question is Dr. B.R. Ambedkar was dash. Options are a jurist, an economist, a statesman, all the above. Doctor Baba Saheb Ambedkar ने बहुत सारे रोल्स निभाए थे। उन्होंने वकालत पढ़ी थी, वो एक अर्थशास्त्री भी थे और वो एक स्टेट्समैन यानी कि पॉलिटिशियन भी थे। तो the correct answer is all the above. Next question is Dr. B.R. Ambedkar was a dash of drafting committee of the constitution. Options are chairman, president, member, secretary. So Dr. Baba Saheb Ambedkar drafting committee के chairman थे। Next one, The Essence of Democracy is a speech given by Dr. B.R. Ambedkar at the Constituent Assembly held in New Delhi on dash. तो जिस दिन डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने घटना समिति के सामने ये भाषण दिया था वो डेट थी 26 नवंबर 1949। Next one, what provides the organs of state such as legislature, the executive and the judiciary? Options are independence, nation, constitution, democracy. State की जो महत्वपूर्ण संस्थाएं हैं जैसे कि लेजिस्लेचर, एग्जीक्यूटिव एंड जुडिशियरी, तो इन सब के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन में विस्तार से बताया गया है। Option C is the right answer. Next one, from which quarters does the condemnation of the constitution largely come? Options are center and the states, government, right wing party, communist and socialist parties. संविधान की आलोचना यानी कि संविधान में जो खामियां निकाली थी वो कम्युनिस्ट और सोशलिस्ट पार्टीज ने निकाली थी। Next one, the Communist Party wants a constitution based upon the principle of the dictatorship of the dash. Options are socialism, proletariat, ruling party, bhakti. Communist party का ये कहना था कि जो लोकशाही है यानी कि जो संविधान है लोकशाही में दिया गया उस पर नियंत्रण प्रोलेटेरिएट यानी कि वर्किंग क्लास का होना चाहिए। Next one, the author feels that the principle of dash democracy is not the only ideal form of political democracy. Options are parliamentary, populist, restricted, equal. So the correct answer is parliamentary democracy. Next one, which American statesman Dr. B.R. Ambedkar quotes in his speech? Options are Martin Luther King, George Washington, Thomas Jefferson, John F. Kennedy. Doctor Baba Saheb Ambedkar उनके भाषण में थॉमस जेफरसन का जिक्र करते हैं, उनके कुछ सेंटेंसेस कोट करते हैं। Next one, the legislative and executive authority is partitioned between the center and the states, not by any law to be made by the center, but by the dash itself. Options are constitution, nation, government, political party. केंद्र और राज्य के जो अधिकार है, जो उनका दायित्व है, उसके बारे में विस्तार से कॉन्स्टिट्यूशन में ही बताया गया है। उसके लिए कुछ लॉ करने की अब आवश्यकता नहीं है।
Next one, when did India become an independent country? Options are August 15, 1947, January 26, 1950, January 26, 1948, August 15, 1950. So this is very easy question. So the answer is August 15, 1947. Independent country. Next one, what makes the author the most anxious? Options are bhakti in politics, caste system, India losing independence, government. सबसे ज्यादा चिंता डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर को किस बात की है कि कहीं फिर से भारत उसकी आजादी खो ना दे, India losing independence. According to the author, how did India lost her independence? Options are lack of military training, by treachery and infidelity, due to religious differences, lack of unity among people. इतिहास में जब जब भारत ने उसकी आजादी खोई तो उसका प्रमुख कारण था भारत के ही अपने लोग जिन्होंने धोखे से शत्रु से मिलकर अपने ही देश को संकट में डाला। Next one, who invited Muhammad Ghori to invade India and fight against Prithviraj? Options are the Solanki kings, military commanders of King Dahir, Jaichand, the Rajput kings. तो जयचंद जो कि पृथ्वीराज का ही आदमी था, उसने ही मोहम्मद गोरी को इनवाइट किया कि वो आकर पृथ्वीराज से युद्ध करे और जयचंद मोहम्मद गोरी की साइड से लड़ेगा। Next one, who are our old enemies according to the author? Options are castes and creeds, British, Mughals, foreign invaders. सबसे पुराने हमारे शत्रु कौन है? हमारे ही कास्ट्स और क्रीड्स, हमारे ही रिलीजन और जातियां। Next one, according to Dr. B R Ambedkar, our independence will be in danger if dash. Options are the Indians will place the creed above their country, the Indians will place the country above their creed, there will be many parties in the country, there will be parliamentary democracy in our country. हमारी आजादी धोखे में होगी कब? If the Indians will place the creed above their country. अगर हम हमारे धर्म को हमारे देश से भी ऊपर रखे या फिर देश से भी ज्यादा महत्व दे हमारे धर्म को। Next one, who did not do anything to save the Sikh kingdom when the British were trying to destroy it? Options are Ranjit Singh, Gulab Singh, Amar Singh, Bahadur Singh. जब ब्रिटिश सिख साम्राज्य नष्ट कर रहे थे तो किसने चुप रहना पसंद किया? तो गुलाब सिंह जो कि सिख साम्राज्य के कमांडर थे, तो उन्होंने ब्रिटिश के साथ मिलकर चुप रहना ही पसंद किया। Next one, from which day India had government of the people, by the people and for the people? Options are 15 August 1947, 26 January 1950, 26 November 1950, 26 January 1949. किस दिन से भारत में अपने ही लोगों का अपने ही लोगों के लिए राज शुरू हुआ? तो वो दिन था 26 जनवरी 1950, जिस दिन से संविधान लागू हुआ था।
Next one, what did Bhikkhu Sanghas have akin, akin यानी similar to modern times? Options are government, parliamentary procedures, political parties, voting procedures. तो इसका सही उत्तर है पार्लियामेंट्री प्रोसीजर्स। तो ये सब कुछ भिक्खु संघ में होता था पुराने भारत में। Next one, it is quite possible for this newborn democracy to retain its form but give place to dash in fact. Options are monarchy, parliamentary democracy, dictatorship, socialism. So the right answer is dictatorship, option C. Next one, what should we do for achieving our social and economic objectives? Options are equal distribution of resources, to hold fast to constitutional methods, adopt socialism, strict observance of law and order. अगर हमें सामाजिक और आर्थिक उद्देश्य पूरे करने हैं तो क्या करना चाहिए? तो संवैधानिक तरीके से ही सब कुछ करना चाहिए, to hold fast to constitutional methods only. Next one, we must dash the method of civil disobedience, non-cooperation and satyagraha. Options are support, follow, abandon, acquire. Civil disobedience, non-cooperation और सत्याग्रह ये सब असंवैधानिक तरीके हैं, इसीलिए हमें ये सब छोड़ने चाहिए, ऐसे डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने कहा था, option C. Next one, in politics, dash is a sure road to degradation and to eventual dictatorship. Options are corruption, anti-nationals, secularism, bhakti or hero worship. Bhakti or hero worship is a road to degradation and to eventual dictatorship. Next one, which thinker or thinkers have cautioned about bhakti or hero worship? Options are John Stuart Mill, Daniel O'Connell, both A and B, George Washington. भक्ति या फिर हीरो वर्शिप के बारे में किसने आगाह किया था? तो वो थे जॉन स्टुअर्ट मिल और Daniel O'Connell. Option C, both A and B is the right answer. Next one, we must make our political democracy dash as well. Options are a social democracy, a parliamentary democracy, a socialist democracy, democracy of the majority. हमें हमारी राजकीय लोकशाही सामाजिक लोकशाही बनानी होगी। Option A is the right answer. Next one, social democracy means a way of life which recognizes liberty, equality and dash as the principles of life. Options are individuality, fraternity, honor, dignity. And the right answer is fraternity, option B. Next one, in politics we have recognized the principle of one man dash. Options are one vote, two votes, no vote, many votes. So we know that the principle in our democracy is one man, one vote. एक व्यक्ति एक मत.
Next one, which principle gives unity and solidarity to social life? Options are liberty, equality, fraternity, freedom. वो कौन सा प्रिंसिपल है जो कि यूनिटी और सॉलिडारिटी देता है हमारे सोशल लाइफ को? सो वो प्रिंसिपल है फ्रैटर्निटी यानी कि ब्रदरहुड, बंधुत्व। Next one, which expression was resented by politically minded Indians? Options are the Indian nation, the people of India, the citizens of the country, the patriots. जो पॉलिटिकली माइंडेड भारतीय थे उनको द पीपल ऑफ इंडिया ये एक्सप्रेशन पसंद नहीं था। रिसेंट यानी dislike. Next one, the author was of the opinion that in believing that we are a nation, we are cherishing a great dash. Options are dream, delusion, achievement, goal. Doctor Baba Saheb Ambedkar का यह कहना था कि अब भी हम एक राष्ट्र बन के उभर कर नहीं आए हैं, क्योंकि हमारे देश में बहुत सी जातियां हैं, बहुत से धर्म है, बहुत सी असमानताएं हैं, तो हम अब तक एक राष्ट्र नहीं है। ओके, और अगर हम ऐसा मानते हैं कि हम राष्ट्र है तो हम एक डेल्यूजन में है। डेल्यूजन यानी कि इल्यूजन, एक भ्रम। Next one, the United States has no dash problem. Options are language, poverty, unemployment, caste. The United States यानी कि अमेरिका में जातियां नहीं है। Option D is the right answer. Next one, according to Dr. B R. Ambedkar, the castes are dash. Options are anti-national, not good, very important, destructive. Doctor Baba Saheb Ambedkar के अनुसार जातियां एंटी नेशनल है। Next one, the political power in India has too long been the monopoly of dash. Options are many, few, rich people, industrial. सदियों से भारत की जो एक राजकीय सत्ता रही है वो सिर्फ थोड़े लोगों के हाथ में रही है। Option B. Next one, the urge for self-realization in the downtrodden classes must not be allowed to develop into dash. Options are antipathy, hatred, a class struggle, jealousy. इसका सही उत्तर है a class struggle. Next one, a house divided against itself cannot stand very long. Who said this? Options are Thomas Jefferson, Abraham Lincoln, George Washington, Martin Luther King. एक सेंटेंस है जो डॉक्टर अंबेडकर उनके भाषण में कोट करते हैं। ये सेंटेंस किसका है? तो ये सेंटेंस अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन का है। Next one and the last question. By independence, we have lost the excuse of blaming the dash for anything going wrong. Options are Indians, others, British, Pakistani. भाषण के अंत में डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर कहते हैं कि अब हम आजाद हो रहे हैं और जैसे ही हम आजाद होंगे हमारे ऊपर बहुत सारी जिम्मेदारियां अब है। पहले आजादी से पहले अगर कुछ भी गलत होता था तो हम ब्रिटेन की तरफ उंगली करते थे कि उनकी वजह से गलत हुआ है, लेकिन आगे अगर कुछ ऐसा होगा तो वो सुविधा हमें नहीं होगी कि वो किसी और की वजह से हुआ है। So option C British is the right answer.
आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। और अगर आप नए हैं मेरे YouTube Channel पे तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.